Dubai में मजदूरों की ज़िंदगी कैसी होती है? Life of labours in Dubai. Friends, Dubai के नाम से ही आपके मन में हैंगिंग गार्डन, रेत पर बना कोर और समुद्र में तैरता हुआ शहर अन्य सभी नज़र आती होगी। पर क्या आपको पता है कि इन सबको बनाने में जिन मजदूरों का खून पसीना बहा है, उनकी हालात दुबई जैसी आलीशान शहर में कैसी होती होगी? यकीन मानिए, इस ऑडियो एंड वीडियो को देखने के बाद आपके पैरों तले ज़मीन खसक जाएगी। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, इन सभी Labour's को भारत और अन्य देशों से मोटी रकम का लालच देकर दुबई बुलाया जाता है। यहाँ तक कि इनका फ़्लाइट का खर्चा भी कंपनी उठाती है। पर जब ये Labour's एक बार दुबई की ज़मीन पर लैंड कर जाते हैं तो इनसे इनकी पासपोर्ट और सामान सभी छीन ली जाती है। फ्रेंड्स, हद तो तब हो जाता है जब इन्हें 55 डिग्री की भीषण गर्मी में 14 से 15 घंटे काम करने के बावजूद इन्हें पूरी पगार नहीं मिल पाती है। पगार को छोड़िए, इतनी अधिक गर्मी में इनका शरीर डिहाइड्रेट होने लगती है, तब इन्हें नहाने और पीने के लिए पर्याप्त पानी भी नहीं मिल पाती है और काम के ख़त्म हो जाने के बाद इन्हें गंदे और बदबूदार इमारत में ले ली जाती है, जहां पर करीब तीन लाख लोगों को रखा जाता है। वहां एक कमरे में लगभग 40 से 50 लोगों को भेड़ बकरियों की तरह डाल दिया जाता है। फ्रेंड्स, यहाँ तक कि ये दर्शनार्थियों की तरह देख भी नहीं सकते और उनसे बात भी नहीं कर सकते। ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि इन मजदूरों की बेबस चेहरे को देखकर किसी दर्शनार्थियों को इनके ऊपर दया ना आ जाए। फ्रेंड्स, मैं आपको चेतावनी, वार्निंग कर देता हूँ, अगर आप भी दुबई जैसी आलीशान शहर में जाकर मोटी रकम कमाना चाहते हैं तो एक बार ज़रूर से ज़रूर सोच लें। अगर मेरी वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और अगर आप मेरी चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कर लें।